तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। लास्ट में बताने आप सभी कितने क्वेश्चन सही कर पाए हो, ठीक है ना। लास्ट में अपने स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख लो फिर यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या बना है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है गाइस। क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा स्थान है बताओ। आठवां, तीसरा, सातवां, पहला। गेस करो अपना आंसर। क्या भैया अपना आंसर डी लगा रहे हो, सी लगा रहे हो, बी लगा रहे हो या फिर ए लगा रहे हो? सभी लोग अपना अपना अलग अलग लगा रहे होंगे, ठीक है ना। जो भी लगा रहे हो अच्छी बात है। तो बताओ फटाफट अपना स्कोर लास्ट में बताने कितने क्वेश्चन सही कर पाए, अपना स्कोर लास्ट में कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप सभी को। तो इसका राइट आंसर जा रहा है guys option number C, okay, सातवां स्थान है भैया, याद रखें क्षेत्रफल की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें यहाँ पर क्या बनना है। दूसरा क्वेश्चन देखो, वर्तमान में केरल राज्य के राज्यपाल कौन है? वर्तमान में केरल राज्य के राज्यपाल कौन है? सेकेंड क्वेश्चन बताओ। तो ऑप्शंस दिए हुए पढ़िए फटाफट। इसका राइट आंसर जा रहा है आरिफ मोहम्मद खान। ये क्वेश्चन आपके पेपर में आया है अभी, याद रखें, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए फिर यहाँ पर क्या बनना है, देखो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? विद्युत cell, divolt, motor, inverter. Right answer इसका ऑप्शन नंबर ए, विद्युत सेल गाइस डिफ मतलब कि इसमें परिवर्तित करते हैं, ठीक ना, बदलते हैं विद्युत ऊर्जा को, सॉरी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या बना है, फाहियान कहाँ का निवासी था? फाहियान कहाँ का निवासी था गाइस ये बताओ। भूटान, रूस, चीन, इंग्लैंड। गाइस यहाँ पर right answer option number C, चीन का निवासी था, याद रखें, ओके, चीन का निवासी था फाहियान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बनना है, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए फिर यहाँ पर, चलो आ जाओ अगले क्वेश्चन पर। फाहियान किसके समय में भारत आया था? कौन करेगा इस क्वेश्चन को? फाहियान किसके समय में भारत आया था? गाइस कंटेंट लास्ट में अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, ओके। वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर ऑल वाले पर क्लिक कर ले, ऑल वाले पर, ठीक है, जिससे कि भविष्य में कोई सा भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपसे पास पहुंचता रहेगा, या फिर आपसे लोग कोई भी एग्जाम की तैयारी करोगे तो उसका नोटिफिकेशन आपसे पास फटाफट पहुंचता रहेगा, जिससे आपसे लोग वीडियोस देख सकोगे, ओके। गाइस इस चैनल का हमारा मकसद ये रहता है कि आपसे लोगों को सरकारी नौकरी करवाना, ठीक ना, सरकारी नौकरी दिलवाना। तो मेरा मकसद यही, आप सभी लोग गाइस मेहनत करोगे, जैसे मैंने मैं मेहनत कर रहा हूँ इसी तरीके आप सभी लोग भी मेहनत करोगे ना, तो भैया सरकारी नौकरी आपके हाथ में होगी, यह मेरा वादा है, देख लेना, ठीक है। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सभी लोग गाइस ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ा करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर किया करें, क्योंकि इस चैनल को बहुत ज़्यादा ग्रो करना है, बहुत ज़्यादा बड़ा करा करना है। आओ सभी लोगों को इस चैनल पर गाइस कॉन्टेंट बहुत ही धमाकेदार मिलता है, मुझे पता है, ठीक है ना। आप लोगों को भी पता है, टॉपिक वाइज वीडियो डालता हूँ, जीके के वीडियो डालता हूँ, और भी रिलेटेड वीडियो डालूंगा, तो चैनल पर जुड़ते रहिए, सभी लोग जुड़े रहिए। फाहियान किसके समय में भारत आया था पूछा जा रहा है। भैया चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय में भारत आया था फाहियान, याद रखें, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, अलकायदा किस देश का आतंकवादी संगठन है? अलकायदा किस देश का आतंकवादी संगठन है? अफगानिस्तान का गाइस, याद रखें। ओके, अफगानिस्तान का है गाइस अलकायदा आतंकवादी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए क्या बनना है। अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है गाइस? अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है? इस्लामाबाद, लाहौर, काबुल, इनमें से कोई नहीं। सेवन क्वेश्चन का क्या करेक्ट है? अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है, हमेशा याद रखें। अफगानिस्तान की राजधानी क्या है? काबुल है। आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोग SSC GD की तैयारी कर रहे हैं ना, तो उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन चलाए जा रहे हैं। देखो, मानचित्र में पर्वतों, पर्वत और पहाड़ों को दर्शाया जाता है। जो मानचित्र भैया नहीं बनाए जाते, चित्र वगैरह जो बनाए जाते हैं, उसमें जो पर्वत और आपके पर्वत और पहाड़ जो होते हैं आपके, तो किस कलर में दर्शाए जाते हैं? रेड कलर में, हमेशा याद रखें। लाल रंग के द-, लाल रंग से दर्शाए जाते हैं, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बनना है। भैया ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इसमें मैंने लिए। कारगिल युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? कारगिल युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? ये याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? अटल बिहारी वाजपेयी थे, ठीक है ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा Atal Bihari Vajpayee, option number C में दिया हुआ है। कब थे? उन्नीस सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बनना है। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? Ethylene, methane, hydrogen, acetylene. Tenth question का करेक्ट आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर गाइस एसिटिलीन। याद रखें ऑप्शन नंबर फिलहाल डी करेक्ट है। कार्बन, कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से कौन सी गैस? तो एसिटिलीन, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर, सबसे तेज चलने वाला रेलगाड़ी कौन सी है? सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो ऑप्शंस पढ़िए, शताब्दी है क्या, गतिमान है क्या, समझौता है, हिमसागर है। कौन सा क्लिक कर रहे हो आप लोग? मुझे पता है चारों ऑप्शन क्लिक किए जा रहे हैं, कोई एक क्लिक कर रहा है, कोई बी क्लिक कर रहा है, ठीक है ना, अपना अपना अपने मन से क्लिक कर रहे हो। तो ये आप लोग महान हो ना, आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा आता है और आप लोग काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड भी हो, तो इस वजह से आप लोग अपना अपना क्लिक कर रहे हो। चारों ऑप्शन क्लिक किए जा रहे हैं, मुझे पता है। तो फिलहाल जो पढ़ने में अच्छा बच्चा होगा उसने सही क्लिक किया होगा, मुझे पता है। सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी कौन सी भैया? रेलगाड़ी। तो यहाँ पर राइट आंसर बता दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर हो जाएगा गतिमान एक्सप्रेस है, मैं हमेशा याद रखें। इसकी स्पीड बता सकता है कोई? इसकी स्पीड बताओ। अच्छा, इसकी स्पीड कितनी है? सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी जो है गतिमान एक्सप्रेस है, इसकी स्पीड बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो फिर यहाँ पर क्या बना है, कावेरी नदी कहाँ बहती है? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? कावेरी नदी कहाँ बहती है? कावेरी नदी भैया बताओ, उत्तर भारत में, पूर्व भारत में, दक्षिण भारत में, पश्चिम भारत में।
ये दक्षिण भारत में बहती कावेरी नदी, हमेशा याद रखें दक्षिण भारत इसका राइट आंसर हो जाएगा, दक्षिण भारत। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या बना है, ऑरेंज बुक किस देश का सरकारी दस्तावेज है? ऑरेंज बुक किस देश का सरकारी दस्तावेज है? France, Italy, Iran, Netherland. D correct है इसका, नीदरलैंड है, याद रखें। वीडियो को पॉज करके अपना आंसर क्लिक किया करें। ओके, ऑप्शन नंबर फिलहाल इसका भी डी करेक्ट है। झिलमिल ताल झील भारत के किस राज्य में है? झिलमिल ताल झील भारत के किस राज्य में है? तो ऑप्शन पढ़िए, पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या फिर आपका जम्मू कश्मीर। तो फोर्टीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जा रहा है किसके साथ? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखें आप लोग। उत्तराखंड इसका करेक्ट आंसर है। झिलमिल ताल झील भारत के किस राज्य में? उत्तराखंड राज्य में, याद रखें, बी ऑप्शन राइट है। दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? बताओ फटाफट, ऑप्शन पढ़ लीजिए आप लोग। फिफ्टीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जा रहा है इसका ऑप्शन नंबर गाइस किसके साथ? सत्रह मई को मनाते हैं, याद रखें हमेशा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। विश्व दूरसंचार दिवस सत्रह मई को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन देख लो, भारत में जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारक कौन है गाइस? भारत में जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारक पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन से हैं? गरीबी, अशिक्षा, निम्न मृत्यु दर, उच्च जन्म दर। तो सिक्सटीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा, क्या करेक्ट है? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उच्च जन्म दर, यानी कि जन्म दर जो है उस पर कोई भी स्टॉप नहीं लगाया जा रहा, उस पर कोई भी रोकथाम नहीं, जो जितने बच्चे कर रहा है, जिसके जितने मना रहा है उतने कर रहा है, ठीक ना। इस वजह से भैया यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत अधिक है, याद रखें आप लोग। और सभी ऑप्शन एलिमिनेट करिए, हटा दीजिए। तो ऑप्शन नंबर फिलहाल डी करेक्ट है, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में पहली जनगणना किसके द्वारा चलाई गई थी गाइस? मतलब कि पहली जनगणना जो थी किसके द्वारा करवाई गई थी पूछा जा रहा है। पहली जनगणना बताओ फटाफट। सेवनटीन क्वेश्चन का करेक्ट है इसका option number B, Lord Mayo के काल में और अठारह सौ बहत्तर में, याद रखें। भारत में नियमित जनगणना, एक पहली जनगणना थी तो वह अठारह सौ बहत्तर था उसमें, ठीक ना। एक नियमित जनगणना हो जाएगी तो किसके काल में चली थी, किसने चलवाई थी? तो ये लॉर्ड रिपन हो जाएगा। और कब चलवाई थी? अठारह सौ इक्यासी में। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, जो नियमित वाला है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है पेपर में आप सभी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बना है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम भारत में कहाँ है गाइस? पूछा जा रहा है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नरेंद्र मोदी स्टेडियम भारत में कहाँ है? तो गाइस ऑप्शन दिए हुए बिहार, केरल, असम, गुजरात। नरेंद्र मोदी स्टेडियम से क्वेश्चन मैंने करा चुका हूँ, तो पूरा टॉपिक कराया, नहीं देखा तो जाकर देख सकते हो। तो भैया गुजरात के अहमदाबाद शहर में, याद रखें, Narendra Modi cricket stadium D correct है, याद रखें आप लोग। किस देश में कपड़े का अखबार छपता है? किस देश में कपड़ों का अखबार छपता है बताओ फटाफट। Spain, Bhutan, Sri Lanka, Australia.
तो याद रखें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, स्पेन। ओके भैया, स्पेन के राष्ट्रीय खेल क्या है? सांडों की लड़ाई। यहाँ की राजधानी कोई बता पाएगा? स्पेन देश की राजधानी क्या है? बताओ कमेंट करके, स्पेन देश की राजधानी क्या है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या बना है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? बाढ़, दुग्ध, पानी और भूकंप। इसका राइट आंसर हो जाएगा दूध से है, याद रखें, दुग्ध ही बोल रहे हैं या फिर दूध। ट्वेंटी टू क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या बना है, महमूद गजनवी ने भारत पर कब आक्रमण किया था? अभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कितने बार आक्रमण किया था, अभी क्वेश्चन लगाया हूँ मैंने, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन यही आने वाला है, कितनी बार आक्रमण किया था महमूद गजनवी ने? तो एक हज़ार एक वर्ष में किया था भैया, याद रखें। देखो महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया है? आक्रमण बताओ कितनी बार किया था भैया? सत्रह बार, सभी को पता होना चाहिए। महमूद गजनवी ने भारत में सत्रह बार आक्रमण किए थे। भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? ये क्वेश्चन बहुत सारे लड़के गलत करते रहते हैं, अक्सर गलत करते हो आप लोग। बताओ, टैलेंटेड लड़का होगा, पढ़ा लिखा होगा सही से, जिसकी तैयारी बेटर होगी तो वो कर लेगा। तो इसका राइट आंसर किसके साथ जा रहा है? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास करेक्ट है, याद रखें। आप लोग क्या लगाते हो? आप लोग लगाते हो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, यहाँ पर बी करेक्ट है इसका। भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है पूछा जा रहा है पर भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइस छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास में, याद रखें छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है, बट यहाँ पर उनचास नहीं पूछा जा रहा दिवस, तो दिवस क्या करोगे? छब्बीस नवंबर कर देंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल पे पहली बार आया तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया हो, सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, जय हिंद।